So good evening friends. ऐसा है, हम लोग लॉ के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता है, अब आप फाउंडेशन की पढ़ाई चालू करने वाले हैं। इलेवेंथ तो कर डाले, सो, करना ही क्या पड़ता है, वो तो हो जाता है बस। बट यहाँ पे अब आपको पढ़ना पड़ेगा। सो, हम लोग आज तो बेसिक चर्चा करेंगे, थोड़ी बहुत मेरे बारे में मैं जानकारी दे दूंगा। वैसे कुछ लोग जानते होंगे मुझे, जिन लोगों ने मुझसे पढ़ चुके हैं, बाकी जो नहीं जानते उनको नाम वाम तो बता ही दूंगा एटलीस्ट। सो बाकी जान जाओगे आप थोड़ा थोड़ा। और थोड़ा सब्जेक्ट के बारे में हम चर्चा करेंगे, सिलेबस में क्या क्या चीज़ें हमको देखने को मिलेगी वो सब चीज़ें देखेंगे, और बेसिक आइडिया ले लेंगे हम कानून के ऊपर कि लॉ क्या होता है। वैसे लॉ सभी के लिए एक नया सब्जेक्ट है, जैसे कि आपने बाकी अकाउंट्स वगैरह कहीं ना कहीं पढ़ा रहेगा, क्योंकि इलेवेंथ ट्वेल्थ आप साथ में फाउंडेशन कर रहे हैं तो इलेवेंथ में आपने एटलीस्ट अकाउंट्स पढ़ा होगा। फिर हो सकता है आपने और भी कुछ ऐसे बेसिक इकोनॉमिक्स वगैरह जैसे सब्जेक्ट्स हैं ये पढ़े होंगे, लेकिन लॉ जो है वो सबके लिए नया ही है। मैथ्स भी आपको हो सकता है वहाँ पे पढ़ा होगा इलेवेंथ में, लेकिन यहाँ पे अब लॉ जो है वो एकदम नया सब्जेक्ट है, तो हम उसके बारे में चर्चा करेंगे कि इसमें क्या-क्या हमको पढ़ने को मिलेगा। चर्चा मीन्स ऐसा नहीं कि अपन बैठेंगे, मैं कुछ पूछूंगा आप बता रहे, फिर आप पूछ रहे मैं बता रहा। सो चर्चा मीन्स अपन वार्तालाप नहीं होगा, ऐसा डायलॉग नहीं होगा। सो मैं बताऊंगा, लेकिन हाँ आपको डाउट्स होंगे तो आप डाउट ज़रूर पूछ सकते हैं और कभी भी पूछ सकते हैं। वैसे तो बेहतर यही होता है कि मैं जब आखिर में चांस देता हूँ तब पूछना चाहिए, क्योंकि क्या होगा कई बार ऐसा होगा कि आप डाउट पूछने के लिए हैंड रेज करोगे, मैं इग्नोर कर दूंगा, तो बुरा मत मानना। फिर बाद में थोड़े टाइम बाद मैं आपको पूरा पढ़ा दूंगा, उसके बाद बोलूंगा हाँ क्या डाउट था, तो आप बोलेंगे नहीं सर सॉल्व हो गया। सो, इसीलिए <laughs> क्योंकि पढ़ाते वक्त पढ़ाते वक्त मेरे को पता है ना क्या डाउट्स आएंगे, मेरे को आप जब हाथ रेस करोगे तभी समझ जाएगा ये डाउट आया होगा, तो मैं इग्नोर कर दूंगा। सो, इसीलिए आखिर में पूछोगे तो कैसा है ना, ऑटोमेटिक पहले ही डाउट सॉल्व हो जाएंगे। तो जो टाइम अपना वेस्ट होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अपने लिए सीए एग्जाम्स में टाइम की होती है कि इतना सारा पढ़ना होता है, टाइम बहुत लिमिटेड होता है। आपके पास तो भी अच्छा टाइम है, बट अगर हम वैसे जनरल बात करें तो फाउंडेशन में चार महीने का जो कोर्स होता है, साढ़े तीन चार महीने का, आप इतना सारा उसमें पढ़ते हैं जितना आप इलेवेंथ ट्वेल्थ मिला के भी नहीं पढ़ते, उससे भी ज़्यादा कोर्स होता है। सीए एग्जाम्स में डिफिकल्टी कुछ नहीं होती, मेन चीज़ होती है कि कोर्स बहुत वास्ट है, इतना बड़ा कोर्स होता है कि उसको याद रखना, उसको कंप्लीट करना, आखिरी वक्त पे रिवाइज करना, आखिरी वक्त मीन्स नहीं वो नहीं, आखिरी वक्त है ना एग्जाम के वक्त पे, तो एग्जाम के वक्त में रिवाइज करना, ये सब काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। इसीलिए हम यहाँ पे जो पढ़ते हैं उसको हम प्रॉपरली समझ के पढ़ेंगे, तो समझी हुई चीज़ें हम जनरली भूलते नहीं, लेकिन आप रटना चाहोगे तो बहुत तकलीफ जाएगी, तो रटने के ऊपर फोकस मत करना। हम जितनी भी चीज़ पढ़ेंगे समझ समझ के यहाँ पे पढ़ेंगे। सो, थोड़ा मेरे बारे में बता देता हूँ, फिर बुक देखते हैं अपन। तो आपको पता होगा मेरा नाम, नहीं पता होगा तो बता देता हूँ कि मेरा नाम है शशांक शर्मा।
मैंने सीए किया हूँ एक ज़माने में, करते हैं बहुत सारे लोग, मैंने भी किया हूँ। तो एफसीए, एफसीए यानी फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हैं। आपको जितने भी पढ़ा रहे हैं सब फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट है। सीए भी दो टाइप के होते हैं, दो टाइप यानी ऐसा बोलते नहीं, बट जो जूनियर सीए रहता है जब वो पाँच साल के पहले तक के उसको एसीए बोला जाता है, एसोसिएट चार्टर्ड अकाउंटेंट। अगर वो पाँच साल कंटिन्यूस प्रैक्टिस या जॉब में रहता है तो उसको फिर फेलो का एक दर्जा मिलता है, फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट। ठीक है, सो हम भी एफसीए, आप भी एफसीए, फ्यूचर चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो आप भी फ्यूचर में सीए बनेंगे तो एफसीए। अरे क्या है ये, अरे बप्पा बप्पा कितनी पढ़ाई। ठीक है, फिर मैंने बेकाम भी किया हूँ। बेकाम कोई काम का नहीं होता ना, उसको बेकाम बोलते हैं अपन, तो कोई खास काम का नहीं, बस करते हैं लोग, तो अपन ने भी कर लिए। सो ये कुछ कुछ करना नहीं पड़ता, ये हो जाता है। इलेवेंथ होता ना वैसे टाइप का, तो ये हो जाता है। सीए कर रहे हैं, हाँ बीकॉम है ना, एक दिन जाके पेपर लिख के आ गए, पास हो गए। सो अच्छे से पास हो गए, ऐसा नहीं कि हाँ कैसे तो भी पैंतीस मार्क मिल गए, पैंतीस परसेंट चालीस परसेंट, वैसा नहीं। सो इजीली आपको इसमें फर्स्ट डिवीजन तो आ ही जाता है। सो बीकॉम भी एक कोर्स होता है, करते हैं लोग। फिर DISA, diploma in information systems audit. कुछ लोगों को सीए बनने के बाद भी और पढ़ने की इच्छा होती है, सो ऐसी इच्छा मेरे अंदर बिल्कुल नहीं है। सो, फिर भी मैंने पढ़ा, क्योंकि इससे हमारे प्रोफेशनल जो ऑफिस वगैरह होता है इसमें काफ़ी फ़र्क पड़ता है। Diploma in information systems audit ये एक ऐसा कोर्स है जिसमें हम इंफॉर्मेशन सिस्टम से, कंप्यूटर सिस्टम से कैसे क्या ऑडिट करते हैं, अकाउंटिंग करते हैं, ये सब सीखते हैं। तो वैसे सीए लेवल पे ऐसे भी पढ़ाया जाता है, बट ये पोस्ट क्वालिफिकेशन कोर्स है। आफ्टर बिकमिंग सीए आप और भी कुछ पढ़ना चाहें तो डीसा पढ़ सकते हैं। इसके अलावा कुछ कॉन्करेंट ऑडिट के कोर्सेस होते हैं, तो वो भी मैंने किया हूँ वैसे तो, वो सब लिखते नहीं अपन नाम के साथ, बट ऐसा थोड़ा बहुत पढ़ा हूँ। ऐसा नहीं कि मेरे को पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, बट कहीं ना कहीं काम आता है, इसीलिए पढ़ना पड़ता है। <clears throat> सो, पढ़ाई बहुत अच्छी चीज़ होती है, जैसा आपको पता है, सबसे आसान चीज़ होती है जिससे आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। बाकी और भी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं बोल रहा मैं पढ़ाई नहीं की तो सक्सेसफुल नहीं होते, बट सबसे ईजी चीज़ है पढ़ाई करना। बाकी बिना पढ़े सक्सेसफुल होता है व्यक्ति, बट उसका बहुत स्ट्रगल होता है उसके पीछे। पढ़ाई सबसे ईजी चीज़ हो जाती है। आपने अगर अच्छे से पढ़ाई कर ली है तो आपने अभी जो मेहनत की है उसका आपको लाइफ लॉन्ग उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। सो इसीलिए पॉजिटिविटी के साथ पढ़ाई करेंगे हम बहुत, और कैसे पढ़ेंगे वो भी मैं बता दूंगा आपको। भले ही दिख रहा है ये थेरोटिकल टॉपिक है, बट थियरी नहीं है, इसको प्रैक्टिकल मान के हम पढ़ेंगे। एक्चुअली ये प्रैक्टिकल ही है। जब आपके ऑफिस में कोई क्लाइंट आएगा ना, तो वो क्लाइंट कभी भी आके आपसे इस लॉ के बारे में एडवाइस लेगा। वो आके पूछेगा सर हमको पार्टनरशिप बनाना है, सो आपको उसको गाइड करना पड़ेगा पार्टनरशिप डीड क्या होती है, कैसे बनती है पार्टनरशिप। वो बोलेगा कंपनी बनाना है, तो आपको कंपनी फॉर्म कैसे करना, उसको चलाना कैसे, ये सब चीज़ उसको गाइड करना पड़ता है। तो रियल लाइफ में ये सब चीज़ें क्या होती है, प्रैक्टिकल बन जाती है। तो जो भी आपको यहाँ पे थ्योरी दिख रहा है ये एक्चुअली थ्योरी नहीं है। जब भी क्लाइंट आएगा तो आपसे ये सब चीज़ों के एडवाइस लेगा। सो ये आपके लिए प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, इससे आप पैसा कमाओगे आगे चल के। ये जो सब्जेक्ट है सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स में से एक है। लोग प्रैक्टिस करते हैं लॉ की, तो लॉ में कंपनी लॉ के बारे में वो लोग अपने जो रेजोल्यूशंस कैसे बनते हैं, कंपनी कैसे चलती है, ये सब चीज़ों की प्रैक्टिस होती है। फिर टैक्सेशन की प्रैक्टिस होती है। तो ये सब चीज़ें रियल लाइफ में प्रैक्टिकल हो जाती है जो आपको थेरोटिकल दिखती है। सो रियल लाइफ में अकाउंटिंग भी करना है आपको अगर आप खुद करना चाहें तो, बट नहीं तो जनरली क्या होता है, अकाउंटिंग जो होता है वो एक अकाउंटेंट करता है और हम क्या करते हैं, ऑडिट करते हैं, चेक करते हैं उसने सही किया कि नहीं किया। सो ऑडिट जो होता है ये प्रैक्टिकल हो जाता है। तो मैं ये नहीं बोल रहा अकाउंट्स इंपॉर्टेंट नहीं होता, अकाउंट सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अकाउंट्स नहीं पता है तो आप फिर कैसे क्या ऑडिट करोगे। जब तक आपको पता नहीं अकाउंट्स क्या होता है तो सही है कि नहीं है ये कैसे पता करोगे। लेकिन रियल लाइफ में ऑडिट is also practical. आपने देखे होंगे लोग बैंक ऑडिट पे जाते हैं, तो that means audit जो सब्जेक्ट है यहाँ पे चेक करना, वो आपको इस साल नहीं है अगले साल रहेगा, तो डरो मत, अगले साल रहेगा। That means auditing means check करना, ये आपके लिए प्रैक्टिकल हो जाएगा। टैक्सेशन रहेगा आगे इंटरमीडिएट में, वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। सो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट मींस जिसको आप रियल लाइफ में यूज करोगे। अकाउंट्स भी यूज होगा बहुत हद तक के, सो, बहुत सारी चीजें उसकी भी कवर करना पड़ेगा आपको। और जो यहाँ पे जैसे प्रैक्टिकल दिखते हैं वो रियल लाइफ में उतने प्रैक्टिकल कई बार नहीं रहते, लेकिन जो थेरोटिकल दिखते हैं वो पूरी तरह से प्रैक्टिकल हो जाएंगे। आपको रियल लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीजें रहेगी जो कि लॉ से रिलेटेड लोग एडवाइस लेने आएंगे, गाइडेंस लेने आएंगे, आपको उनको कंपनी वगैरह बना के देना है, तो ये सब कार्य आपको करना पड़ेगा। सो, पहले उनको समझाना पड़ता है वो पूरे कॉन्सेप्ट, फिर वो तैयार होते हैं ये बनाना, उनको ऑप्शन होना चाहिए कि भाई पार्टनरशिप में ये फीचर्स हैं, कंपनी ऐसी होती है, वो सबको डिटेल में बताया जाएगा। तो जिन लोगों ने ऑलरेडी इलेवेंथ में थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं तो वो कोई काम का नहीं है, उसको भूल जाना, तो वो वो सब भूल जाएंगे अपन जो पार्टनरशिप होती है वगैरह आपने पढ़े थे वो सब अब अपने लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। वही चीज़ों को हम काफ़ी डीप में जाके अब पढ़ने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> सो मैं यहाँ पे आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ, तो मैं पहले तो करता क्या हूँ, तो मैं टीचिंग में इन्वॉल्व हूँ, जिसमें मैं आपको लॉ पढ़ाऊंगा, बिजनेस लॉ। हमको यहाँ पे लॉ जो है बिजनेस लॉज पढ़ना है, ये भी हम कौन-कौन से लॉ इसमें कवर होते हैं ये हम देखेंगे। सो लॉ में अब फाउंडेशन की जब हम बात करें तो CA Foundation में हम बिजनेस लॉ में एक तो सबसे पहले पढ़ते हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। मैं आपको पहले सिलेबस बता रहा हूं। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट यानी कॉन्ट्रैक्ट कैसे क्या बनते हैं, जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो क्या-क्या टर्म्स होनी चाहिए उसमें, फिर क्या-क्या राइट्स रहेंगे, क्या-क्या ड्यूटीज रहेगी, ये सब चीजें हमको पढ़ना है। एक substantial portion of our time इसमें डिवोट होगा। बहुत बड़ा एक्ट है, बहुत डीप में इसको हमको समझना पड़ता है। सो इसमें बहुत डीप में हम जाएंगे तो धीरे-धीरे चलता रहेगा। बहुत हद तक के लगभग ऐसा बोले अगर कि थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट टाइम अपने क्लास का इसके ऊपर जाएगा तो वो भी बिल्कुल सही है। तो थर्टी परसेंट टाइम तो जाएगा ही कम से कम। फिर इसके बाद हमको पढ़ना है sale of goods act, SOGA. So sale of goods act, ये सब क्या होता है ये भी बताऊंगा कि एक्ट क्या है, लॉ क्या है, वो सब शुरुआत एकदम बेसिक से करेंगे अपन। अभी सिर्फ मैं आपको सिलेबस बता रहा हूँ। तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट एक और कानून है, जब गुड्स खरीदे बेचे जाते हैं, आप मोबाइल खरीद के ला रहे हैं, लैपटॉप खरीद रहे हैं, कार खरीद रहे हैं, सो यहाँ पे sale of goods act apply होता है। तो ये सेल ऑफ गुड्स एक्ट कैसे क्या होता है, इसमें क्या-क्या रूल्स लगते हैं, बायर को क्या राइट्स होते हैं, सेलर को क्या राइट्स होते हैं, क्या ड्यूटीज होती है, तो ये सब चीजें हमको डिटेल में यहाँ पे समझना है। फिर इसके बाद पार्टनरशिप एक्ट। पार्टनरशिप एक्ट में हम देखेंगे कि जब साझेदारी में बिजनेस करते हैं, जब मिल के लोग काम करते हैं, तो इसमें भी झगड़े होने की संभावना होती है। जैसे मैं हूं, मेरी फ्रेंड है कियारा, एक है दिशा, हम तीनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। हम तीनों मिलके एक बिजनेस चालू करते हैं। समझो हम चाय की दुकान चालू कर रहे हैं, तो चाय बेचेंगे हम लोग, अच्छा पैसा है, बहुत बिजनेस में बहुत पैसा होता है। तो चाय की दुकान हो गई, पान ठेला हो गया, इनमें बहुत पैसा है और कोई टैक्स वगैरह भी नहीं भरते ये लोग, पूरा कैश में आता है। सो ब्लैक मनी जमा होते जाता, खूब पैसा है इसमें। सो हम तीनों जन मिलके साझेदारी में बिजनेस करते हैं। अब बिजनेस में इतना पैसा है, लेकिन यहाँ पे फिर झगड़े होने की संभावना होती है। आपस में किसी को कम पैसा मिल रहा, किसी को ज्यादा मिल रहा, कोई काम ज्यादा कर रहा है तो दूसरा काम नहीं कर रहा, ऐसे झगड़े होने की संभावना होती है। तो उससे रिलेटेड इसीलिए एक कानून बनाया गया है, पार्टनरशिप एक्ट। सो ये पार्टनरशिप एक्ट में हम डिटेल में पढ़ेंगे पार्टनरशिप कैसे क्या होती है। <clears throat> इसके बाद एलएलपी, एक और कॉन्सेप्ट है limited liability partnership. So limited liability partnership भी एक प्रकार की बिजनेस एंटिटी होती है। आपको अगर बिजनेस करना है तो आप जैसे या तो प्रोप्राइटरशिप कर सकते हैं, पार्टनरशिप कर सकते हैं, उसी प्रकार से एलएलपी या फिर कंपनी भी आप बना सकते हैं। सो एलएलपी एक और कॉन्सेप्ट है जिसका ब्रीफ में आपको थोड़ा बहुत हिस्सा यहाँ पे दिया है, बाकी का जो हिस्सा है वो आपको सीए इंटरमीडिएट लेवल पे पढ़ना है। सो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आपका हंड्रेड परसेंट है, पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट यहीं पे रहेगा। पहले ऐसा हुआ करता था ओल्ड कोर्स में कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का कुछ हिस्सा आपको यहाँ होता था और कुछ हिस्सा आपको इंटरमीडिएट लेवल पे होता था, बट अभी इंटरमीडिएट का वो हिस्सा कट के आ गया है फाउंडेशन लेवल पे, और इसीलिए अब हमको हंड्रेड परसेंट कॉन्ट्रैक्ट एक्ट यहाँ पे पढ़ने को मिलेगा। इसके बाद सेल ऑफ गुड्स एक्ट भी हंड्रेड परसेंट हमको यहाँ पे पढ़ना है, पार्टनरशिप एक्ट पढ़ना है, एलएलपी एक्ट भी पढ़ना है। साथ ही साथ एक कंपनीज एक्ट होता है।
कंपनी का कैसे क्या निर्माण होता है, ये सब चीजें हमको ये भी पढ़ना है, बट ये हंड्रेड परसेंट नहीं पढ़ना है। जैसे एलएलपी का मैंने बताया, एलएलपी हंड्रेड परसेंट नहीं है, इसका कुछ हिस्सा आपको CA Foundation लेवल पे है और कुछ हिस्सा आपको सीए इंटर लेवल पे है। उसी प्रकार से कंपनीज एक्ट के भी कुछ हिस्से आपको CA Foundation लेवल पे है, कुछ हिस्सा सीए इंटर लेवल पे है और कुछ हिस्सा इसका सीए फाइनल लेवल पे भी है। फाइनल के लेवल पे लॉ का पेपर नहीं होता, बट वो खैर आगे पता लगेगा आपको, बट फिर भी उसमें आपको लॉ पढ़ना पड़ता है, उसकी एक सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल रहेगी। सो थोड़ा कोर्स चेंज हुआ है, न्यू कोर्स में ऐसा है कि CA Foundation में आपके जो चार पेपर है वो तो है ही, फिर इंटरमीडिएट में छः पेपर है, फाइनल में छः पेपर है, पहले आठ हुआ करते थे तो आठ में से छः हो गए, दो पेपर जो वहाँ से हटाए हैं वो पेपर अब एज अ पेपर आपको नहीं देना है वहाँ जाके एग्जाम हॉल में, लेकिन वो सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल में चले गए। That means आप खुद से पढ़ो उसको, जब तैयार हो आप तो आप जाके एक ऑनलाइन सेंटर होगा उनका, वहाँ जाके ऑनलाइन पेपर दो। वो पेपर क्लियर होने के बाद आप सीए फाइनल के लिए एलिजिबल होंगे। सो, बोलने को छह पेपर हो गए, लेकिन वो दो पेपर आपको पढ़ना पड़ता है, उसकी एग्जाम देना पड़ता है, बट वो काउंटिंग में रिजल्ट में नहीं आएँगे, वो एलिजिबिलिटी की टेस्ट हो गई समझो। सो, वो दो पेपर जो है सीए फाइनल लेवल पे, उसमें एक लॉ का पेपर है। सो लॉ का पेपर अभी भी सीए फाइनल में है। कंपनीज एक्ट आपको तीनों जगह पढ़ना है। टोटल कंपनीज एक्ट में 470 सेक्शंस है, सेक्शन होते हैं छोटे छोटे हिस्से में उसको डिवाइड किया होता है। इसमें से आपको यहाँ पे सिर्फ गिनती के 10 सेक्शन पढ़ना है, टेन ए तक के आपको पढ़ना है, गिनती के 10 सेक्शन पढ़ना है। इंटरमीडिएट लेवल पे सेक्शन 1 से लेके 148 तक पढ़ना है और बाकी के जो बचे कुचे सेक्शंस हैं ये फाइनल लेवल पे आपको देखने को मिलते हैं। सो, छोटा सा एक्ट है, बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, डरा नहीं रहा हूं मैं, डरना नहीं, बहुत आसान है, एकदम चिल्लर है, सीए से आसान कोर्स ही नहीं है। <coughs> ठीक है, है, लेकिन एक्चुअली सीए आसान है, सीए डिफिकल्ट नहीं है। दिक्कत यह है कोर्स बहुत वास्ट है। प्रॉब्लम ये नहीं है कि आपको कोई चीज समझ में नहीं आएगी। आप देखना जब हम पढ़ना चालू करेंगे ना, आपको हंड्रेड परसेंट चीजें समझेगी, एक भी चीज ऐसी नहीं होगी, एक भी कॉन्सेप्ट नहीं होगा कि आपको वो नहीं समझ में आया। हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आ जाएगी। लेकिन दिक्कत ये होती है कि आपको वो चीज को रिवाइज करना है, क्योंकि इतना बड़ा टॉपिक है। आप खुद देखोगे जब हम आगे बढ़ चुके रहेंगे, जब हम कंपनीज एक्ट पढ़ते होंगे, उस टाइम आपका कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पूरा भूल चुके होंगे आप। डरा नहीं रहा मैं, बट बता रहा हूं कि भूल जाओगे, क्योंकि आपको वो बहुत पहले पढ़ा है। सिर्फ आपके लिए नहीं, इवन जो चार महीने की बैच होती है उसमें भी वही होता। कोर्स इतना ज्यादा है, सो इसीलिए आपको रिवाइज करते रहना पड़ता है। इससे आपका ये जो बैच है इसमें फायदा यही होता है कि आप अभी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो पढ़ते हैं इसका साथ साथ में रिवीजन होता है और टेस्ट होती है। उसके कारण आपको पहले से पढ़ा हुआ है और आप दो चार बार कम से कम रिवाइज कर लोगे आ, आपके मेन ट्वेल्थ के आने के पहले, तो उसके पहले अगर आप दो चार बार रिवाइज कर लोगे तो कॉन्सेप्ट वाइज बहुत स्ट्रांग इस पे ग्रिप आ जाती है। सो टाइम बहुत लिमिटेड है, दिक्कत ये है।
ऐसा नहीं है कि आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आएगी, आपको सब समझेगा, लेकिन टाइम लिमिटेड होता है। बट आपको फायदा वही है कि आपने ये बैच ज्वाइन किया जिसमें हम इलेवन ट्वेल्थ के साथ फाउंडेशन पढ़ाते हैं। सो जहाँ पे बच्चे लोग चार महीने में इतनी सारी चीज़ पढ़ते हैं, आपके पास यहाँ पे पूरा एक साल मिल रहा है। सो एक साल में आप धीरे धीरे भी प्रिपेयर करें तो इजीली आप CA Foundation क्लियर होते हैं। सो दिक्कत वो है कि कोर्स बहुत वास्ट है और टाइम लिमिटेड होता है, लेकिन आपके लिए टाइम लिमिटेड तो है बट थोड़ा ज़्यादा है बाकी बच्चों से। जो ट्वेल्थ होने के बाद सोचेंगे तो वो बड़ा बहुत मुश्किल हो जाएगा उसके बाद। सो, आपने अभी जो सोचा है तो अभी से अगर आप थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहेंगे तो ट्वेल्थ के साथ-साथ आपकी पूरी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाती है। तो इजी जाता है। और हमने जो रिजल्ट्स देखे हैं हमेशा कि जो पहले से कर रहे हैं, जो इलेवेंथ के साथ ट्वेल्थ के साथ करते हैं, उनका रिजल्ट फार बेटर आता है, सिर्फ फाउंडेशन में नहीं, इंटरमीडिएट में भी और फाइनल में भी, क्योंकि उनके कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से क्लियर हो चुके होते हैं यहाँ पे। सो, ये है कंपनीज एक्ट जो आपको तीनों लेवल पे देखने को मिलेगा। और इसके बाद एक और है negotiable instruments act. Negotiable instruments यानी जो चेक वगैरह होते हैं, आपने चेक देखा होगा, चेक देखा है, चेक होता है ऐसा, तो फिर वो चेक जो होता है उसके ऊपर अमाउंट वगैरह लिखते हैं अपन, बस बस वो सब क्या है, वो सब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स कहलाते हैं। तो चेक कैसे होते हैं, बिल्स में बिल्स ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, प्रॉमिसरी नोट क्या होता है, एकदम खतरनाक डीप में जाएँगे अपन इसमें। खतरनाक यानी डरने की जरूरत नहीं है, खतरनाक यानी अच्छा डीप में जाएँगे, बहुत इजीली अपन ये चीजों को समझेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे काफी सारी चीजें आपको पढ़ना है। इसके अलावा एक फर्स्ट चैप्टर और इंक्लूड किया इन्होंने, जो बेसिक इंट्रोडक्शन बोल सकते हो आप, कि इंट्रोडक्शन दिया गया है कानून के बारे में। ये पहले नहीं हुआ करता था फाउंडेशन के कोर्स में, बट फिर भी मैं ये पढ़ाता ही था। अगर नहीं भी होता है तो बेसिक चीजें पता होना चाहिए, तभी आप लॉ पढ़ सकते हैं। सो ये चीज मैं पहले भी पढ़ाता था, अभी ये कोर्स में इन्होंने ला लिया है कि कानून कैसे बनते हैं। अगर आप मेरे पुराने भी वीडियो देखोगे तो उसमें शुरुआत वहीं से होती है कि कानून कैसा बनता है, कानून की आवश्यकता क्यों है। पहले इंस्टीट्यूट ये चीज बताता नहीं था, कोर्स में नहीं था, बट अब कोर्स में लाया है। बट इस पे कोई क्वेश्चंस नहीं आएँगे, ये जो पार्ट है ये सिर्फ हमको कहानी के जैसे पढ़ना है। तो पहला वाला चैप्टर जो रहेगा वो कहानी जैसे हम पढ़ेंगे। इसके बाद के जो चैप्टर्स हैं उन पे फिर आपको भर भर के क्वेश्चंस आएँगे। और काफी अच्छा सिलेबस बना है अभी का, थोड़ा टेक्निकल है बट बहुत इजीली आप स्कोर कर पाओगे। पहले लॉ के साथ में बिजनेस कम्युनिकेशन और रिपोर्टिंग होता था, इंग्लिश वगैरह के टॉपिक्स हुआ करते थे, वो जबरदस्ती के मार्क्स लेके डूब जाता था। तो कई बार ऐसा होता था कि बच्चों का लॉ बहुत अच्छा है बट वो बीसीआर वगैरह थोड़ा बेकार है, तो उसके कारण मार्क्स कम हो जाते थे। दूसरी एक चीज़ है कि यहाँ पे अब बहुत टेक्निकल हो गया है, एकदम टू द पॉइंट आप लिखोगे तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो पहले जब ओल्ड कोर्स था उसमें भी बच्चों ने 90 मार्क्स तक लाए हैं, 90 के ऊपर कभी भी किसी को भी कहीं भी नहीं मिले। सो, पूरे देश भर में 90 यानी मैक्सिमम हो गया है फाउंडेशन लेवल पे। सो लॉ के केस में, बाकी कॉस्टिंग वगैरह में 99 वगैरह तक गए हैं इंटरमीडिएट में, लेकिन यहाँ पे एकदम हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलना तो पॉसिबल नहीं होता। आप सोचोगे सर मेरे को तो एकदम हंड्रेड परसेंट मिलते हैं, तो यहाँ नहीं मिलते। सो सी ए एग्जाम्स में एकदम ऐसा पूरे मार्क्स मिलना संभव नहीं है, ठीक है। तो अगर सिक्सटी प्लस मार्क्स आ जाते तो लोग बोलते हैं बहुत अच्छा पढ़ा है उसने, सिक्सटी प्लस इन्हें एग्जम्पशन कहलाता है। तो सिक्सटी प्लस इन्हें बहुत अच्छे मार्क्स होते हैं। सिक्सटी छोड़ो फिफ्टी प्लस भी अच्छे मार्क्स होते हैं, फिफ्टी छोड़ो चालीस भी अच्छे मार्क्स होते हैं। उससे पूछना जो चालीस मार्क लेके पास हुआ है। सो, नहीं सच में एक्चुअली वही है, यहाँ पे मार्क्स कोई नहीं पूछता, यहाँ पे आपको मेन है कि आपको uh, पास होना है। मैं ये नहीं बोल रहा मार्क्स अच्छे मत लाओ, वो भी कोशिश करो, लेकिन पास भी आप हो ही जाओगे अगर आप प्रॉपर कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से पढ़ोगे तो। सो, हम यहाँ पे जो भी चीज़ पढ़ेंगे पूरा बेसिक चीज़ लेके पढ़ेंगे, तो एकदम लाइवली एग्जाम्पल्स रहेंगे आपके पास। तो जो भी मैं पढ़ाऊंगा विथ एग्जाम्पल्स, डायग्राम्स, इसके साथ पढ़ेंगे अपन। और अभी आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ से मिलेगी और क्या क्या लेके आना है आपको, ये सब भी मैं बता देता हूँ। तो एक तो टीचिंग करता हूँ मैं, फिर बुक भी लिखा हूँ मैंने, आपको बुक प्राप्त हुई है तो वो टैक्समैन के द्वारा पब्लिश की गई है, तो ऑथर हूँ मैं। ये जो बुक है ये बुक नेशनल लेवल पे पब्लिश होती है, तो आप ये बुक के अलावा और कोई बुक आपको रेफर करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये बुक एकदम कॉम्प्रिहेंसिव है, इसमें हर प्रकार के क्वेश्चन भी डाल दिए गए हैं, तो आप उसको ओपन करोगे तो उसमें पहले तो पूरे चैप्टर्स को समझाया है, उसके बाद फिर क्वेश्चंस में एमसीक्यू दिए गए हैं, फिर उसके बाद डायरेक्ट क्वेश्चंस है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन डायरेक्ट, पहले डायरेक्ट क्वेश्चंस है जिसमें डायरेक्टली कोई पर्टिकुलर प्रोसीजर वगैरह हो गई या डेफिनेशंस हो गई वो वाले, दूसरे केस स्टडी के रूप के क्वेश्चंस है, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कि रियल लाइफ में आप कैसे क्या अप्लाई करोगे। सो, जैसे केस दे दिया रहेगा, ए ने बी के साथ ऐसा ऐसा कॉन्ट्रैक्ट किया, अब इसमें ए की गलती है या बी की गलती है, तो ये एप्लीकेशन बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी रहेंगे इसमें, ठीक है। तो ये बहुत डीप में हम समझने वाले हैं। तो ये बुक सफिशिएंट है, छोटी सी बुक है, इतनी सी, सिर्फ 400 पेज है उसमें, सिर्फ 400, 400 नहीं, 400 नहीं, एक मिनट, कितने पेजेस है, 468 ही तो पेज है सिर्फ, 468 बस, ज़्यादा नहीं है, इतना सा पढ़ना है आपको, ठीक है। ठीक है, शांत शांत, अभी नहीं पढ़ना है, घर जाके पढ़ना, अभी पढ़ना चालू कर दिए, आवाजें तो ऐसी आ रही, तो ऐसा मत पढ़ो अभी। हाँ, तो फिर बुक भी है, टेक्स्ट बुक है, ये कॉम्प्रिहेंसिव टेक्स्ट बुक है, आपको इसके अलावा और कोई टेक्स्ट बुक यूज करने की आवश्यकता नहीं है। आपको फिर भी लगता है मॉड्यूल पढ़ लेना क्या, जो इंस्टीट्यूट में आप रजिस्टर करते हो वहां से बुक्स आती हैं, उसको मॉड्यूल बोलते हैं हम। सो वो भी पढ़ने की जरूरत वैसे है ही नहीं, ये पूरा मॉड्यूल को ध्यान में रखते हुए बनाई हुई है बुक। फिर भी आपको लगता है तो आप पढ़ सकते हैं, बट ऐसा किसी को लगेगा नहीं, क्योंकि इतना ही पढ़ लिए तो बहुत होता है। सो, इतना पढ़ो, रिवाइज करो, री रिवाइज करो। सबसे अच्छी चीज़ वही है, जितना आप रिवीजन बढ़ाओगे उतना बेटर होते जाएगी चीज़ें, ठीक है। तो सीए एग्जाम में डिफिकल्टी नहीं है, लेकिन भूल जाते हैं, इसीलिए रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोर्स बहुत वास्ट है। सो, अगर आप रेगुलर पढ़ते हो, कंसिस्टेंसी बना के रखते हो, तो वैसे ही सीए एग्जाम पास होना बहुत ईजी हो जाता है। बट दिक्कत वो है कि ज़्यादातर बच्चे कंसिस्टेंट नहीं होते। लोगों को लगता है हाँ ठीक है ना, एग्जाम के टाइम पढ़ लेंगे। सीए कोर्स ऐसा नहीं है कि एग्जाम के चार दिन पहले पढ़ो, महीने भर पहले पढ़ो और पास हो जाओ। सीए कोर्स में आपको कंटिन्यूटी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। फिर इसके अलावा प्रैक्टिस भी है मेरी। प्रैक्टिस यानी मैं क्रिकेट खेलने जाता हूँ, ऐसा नहीं क्रिकेट खेलने वो तो जाते ही हैं, लेकिन प्रैक्टिस मीन्स मेरा खुद का ऑफिस है, तो वहाँ पे हम लोग एडवाइस देते हैं, लोग आते हैं क्लाइंट्स, उन लोगों को हम लोग लूट लूटते नहीं हैं, उन लोगों को उन लोगों को हम लोग कभी कभी सच बता देता हूँ मैं, तो उन लोगों को हम लोग बताते हैं कैसे क्या आ, उनको जो भी प्रॉब्लम है, लाइक जीएसटी का रजिस्ट्रेशन करना है, रिटर्न्स फाइल करना है, ये सब की एडवाइस देते हैं, उनके काम करके देते हैं, पैसे लेते हैं बदले में थोड़े बहुत। सो, <clears throat> ये सब प्रैक्टिस भी है, तो ये भी करना पड़ता है, ठीक है, अच्छी बात है। और सीए लोग कभी प्रैक्टिस कभी परफेक्ट नहीं होते। सीए क्या, कोई भी व्यक्ति कभी परफेक्ट नहीं होता, इसीलिए हमेशा प्रैक्टिस करते रहते हैं वो। सो एडवोकेट्स भी प्रैक्टिस करते हैं वो लोग, तो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो लोग, ठीक है। तो कभी रियल मैच में खेले ही नहीं। चलो, तो ये है बस, और क्या। और हाँ, मैं शेयर ट्रेडिंग वगैरह का भी काम करता हूँ, आपके लिए ये नहीं है अभी, पहले पढ़ाई करो अच्छी, डीप में पूरी अंडरस्टैंडिंग आ जाए चीज़ों की। सीए फाइनल वगैरह में आप बहुत सारी चीज़ें शेयर्स के बारे में पढ़ते हैं, फ्यूचर्स क्या होते हैं, ऑप्शंस क्या होते हैं, कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन, ऐसे बहुत डीप में है ये चीज़ें। सो बिना गहराई में जाए अगर आप शेयर मार्केट में उतरे तो डूब जाओगे। सो इसीलिए अभी शेयर मार्केट से दूर रहना आपके लिए ये नहीं है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर निवेश करना है तो आप म्यूचुअल फंड्स में निवेश करके रख सकते हैं, म्यूचुअल फंड सही है। सो ऐसा मैं नहीं बोलता, ये ए एम एफ आई वाले, एम एफ वाले बताते हैं, तो ये सही है। सो एक्चुअल में सही है, अगर आप लॉन्ग टर्म में निवेश करते हैं तो एकदम करोड़ों रुपए बन जाएंगे उसके, थोड़ा थोड़ा भी निवेश करो, करोड़ों करोड़ों रुपए बन जाएंगे। सो थोड़ा थोड़ा निवेश करते जाओ, आपके एज से शुरू करोगे, कंपाउंडिंग का इम्पैक्ट पड़ता है, आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा ही है कंपाउंडिंग। सो कंपाउंडिंग से इतना फर्क पड़ जाता है कि बहुत अच्छे पैसे बन जाते हैं वो। सो शेयर ट्रेडिंग से दूर रहो बस, और क्या, बस इतना कुछ किया है अपन ने। फिर आपको यहाँ पे मेरे तरफ से क्या मिलेगा, तो ये जो है इसके लिए आपको एक टेक्स्ट बुक मिली है, कॉम्प्रिहेंसिव टेक्स्ट बुक है। कॉम्प्रिहेंसिव मीन्स कवरिंग एवरीथिंग, आपको इसके अलावा और कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो ये टेक्स्ट बुक आपके लिए सफिशिएंट रहेगी, इसमें क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, लेकिन आंसर्स नहीं है इसमें, क्योंकि ये टेक्स्ट बुक है तो इसमें हिंट दी हुई है। सो इसमें आपको ये ज़रूर दिया है कि इसका आंसर यहाँ पे मिलेगा। तो जैसे उसमें टॉपिक की हेडिंग है तो वो हेडिंग दे दी है कि ये क्वेश्चन है, इसका आंसर ये वाले टॉपिक में मिलेगा आपको, तो आपको वहां से देखना है। साथ में आपको राइटिंग प्रैक्टिस करना है, तो टेक्स्ट बुक तो हमारे तरफ से आपको मिल गई है, एक रजिस्टर आपको लेके आना है, तो एक नोटबुक लेके आना है।
आपको यहाँ से मिली है वो वाली यूज़ कर सकते हो आप। अगर आपको आ, कोई और दूसरे, कितनी सारी बुक्स तो लेके आ ही रहे सब लोग, कितना अच्छा लगता है ना नया नया एकदम, अरे नई बुक्स, एकदम मजा आता है। चार दिन तक बहुत अच्छा लगता है, चार दिन बाद वो पड़ी रहती है बुक्स, भाई मेरे को देख ले, <laughs> सो, पर पड़ी है कोने में। <clears throat> ठीक है। सो नोटबुक लेके आना है आपको। नोटबुक क्यों लेके आना है? सो, मैंने जैसा कि बताया, इसको थ्योरी समझ के हम बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे। सो, सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स में से एक है ये, जैसे कि अकाउंट्स है, उसी प्रकार से लॉ भी सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। लाइफ में आपको अकाउंट्स और लॉ ये दोनों बहुत काम आएंगे, इसीलिए ये आपको एकदम फाउंडेशन लेवल से शुरू हो जाते हैं। तो फाउंडेशन लेवल पे भी रहेंगे। इंटर में भी एक्चुअली जो आप टैक्सेशन पढ़ते हैं वो भी टैक्स लॉ ही है, कानून ही है वो चीजें। सो इनकम टैक्स हो गया, जीएसटी हो गया, कंपनी लॉ हो गया, ये सब चीजें कानून ही है। इनकम टैक्स भी कानून से ही उत्पन्न होता है। सो लॉ जो है ये हमेशा आपको रहेगा, फाइनल लेवल पे भी है। तो ये दोनों सब्जेक्ट्स की इंपॉर्टेंस आपको यहीं से समझेगी कि ये हर लेवल पे आपको दिखेंगे। तो ये दोनों सब्जेक्ट, दो ही सब्जेक्ट ऐसे हैं जो हर लेवल पे आपको देखने को मिलेंगे। सो फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल में भी। फाइनल में भले ही आपको लॉ का डायरेक्ट पेपर नहीं रहेगा, बट टैक्सेशन का जो पेपर है, डायरेक्ट टैक्स अलग हो जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स अलग हो जाता है, वो लॉ का ही हिस्सा है। फिर सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल है, तो तीनों चीज वैसे देखे तो लॉ का ही हिस्सा है ये। सो ये आपको तीनों लेवल पे देखने को मिलेगा, तो इसी से आप इसका इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। सो एक लीगल एक्सपर्ट माना जाता है, बिजनेस लॉ का एक्सपर्ट माना जाता है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट। सो उसको एक तो अकाउंट्स का तो एक्सपर्ट रहते ही है, आपको शर्मा सर ने बताए होंगे, आज बेसिक चीज़ें चालू हो गई होगी, थोड़ा एंटिटी कॉन्सेप्ट वगैरह तक नहीं पहुंचे होंगे अभी, तो थोड़े टाइम बाद पहुंचेंगे, सर बताएंगे आपको। मेरे को भी याद है आज तक सर की पहली क्लास, पहली क्लास में उन्होंने उस टाइम तो खड़े होके पढ़ाते थे, तो ये बोर्ड से चालू करते थे, वो बोर्ड तक इंट्रोडक्शन चलता था, कोने तक एकदम दो बोर्ड भर के इंट्रोडक्शन है अपना, ये इतने से में खत्म हो गया। सो, तो सर का एक्सपीरियंस ही इतना है, जितना जितनी मेरी उम्र है उतना सर का एक्सपीरियंस है। सो सर पैंतीस साल का एक्सपीरियंस है, मैं पैंतीस साल का हूँ। सो सर का एक्सपीरियंस है थर्टी फाइव ईयर्स का। जिस साल मैं पैदा हुआ था उस साल सर सीए बन चुके थे। सो नाइनटीन एटी एट में सर सीए बन चुके थे, मैं उस साल पैदा हुआ था। सो, सोच सकते हो आप कि सर का एक्सपीरियंस कितना ज़्यादा है। सो, खैर, सो हाँ, सो सर की क्लास मेरे को आज भी याद है, ऐसे सर ऐसे खड़े थे क्लास में, ऐसा एग्जाम्पल दिए थे कि मैंने ये खीसे से पैसे निकाले, ये खीसे में डाले, ट्रांजैक्शन हुआ क्या? फिर हमने बोले नहीं। तो ट्रांजैक्शन होता क्या ऐसा? तो नहीं, ट्रांजैक्शन कब होगा? जब दो जन रहेंगे। सो, नहीं, ऐसे ही सर का एकदम ऐसे ही पढ़ाना था, तो ऐसे ही खड़े खड़े बताए थे कि मैंने ये खीसा से पैसे निकाले, ये खीसे में डाले, सो ट्रांजैक्शन हुआ क्या? तो नहीं। तो वही चीजें मैं भी आज आपको, आजकल जो भी अभी हम लोग भी जो पढ़ेंगे उसमें भी आपको इस प्रकार के एग्जाम्पल्स दिखेंगे। तो मैंने भी उनसे पढ़ा हूँ, तो आ, बहुत टाइम हो गया वैसे, दो हज़ार पाँच में मैंने पहली बार कैप्स में एंटर किया था। सो बहुत बहुत ज़माना हो गया, तब आप पैदा हुए होंगे, <laughs> तभी भी नहीं हुए थे।
अच्छा अच्छा अच्छा, आप इलेवेंथ वाले हैं, हाँ साथ में, तो ठीक है। <laughs> तो तो मैं सीए में आ चुका था उस टाइम पे, आप फिर छोटे छोटे से थे, अब इतने इतने से, तब मैं सीए फाइनल में रहा हूँगा। तो ठीक है। <clears throat> तो खैर, देख के लगता नहीं, मैं थोड़ा <clears throat> fit रहता हूँ। तो खैर, हाँ, तो मैं बता रहा था आपको, इसलिए नोटबुक भी लेके आना है। तो जैसे कि ये एग्जाम्पल्स होते हैं, डायग्राम्स होते हैं, तो आपको जैसे अकाउंट्स एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, ये भी प्रैक्टिकल मान के चलो। इसमें नोटबुक में दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहेगी। एक तो जो हम क्लास में करेंगे, क्लास में हम बहुत सारे डायग्राम्स बनाते हैं, ये डायग्राम्स वगैरह आपको साथ में बनाना है, कोई ट्री डायग्राम होगा, कोई फ्लो चार्ट होगा, तो वो सब आपको बहुत काम आएंगे। मैं जानबूझ के छाप के नहीं देता हूँ, क्योंकि मैं भी इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, मेरे को भी बारह तेरह साल हो रहे हैं, सो इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, बट मैंने अभी तक वो छाप के नहीं दिया, क्योंकि छाप के देने में वो इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। सो जितनी भी बैचेस हैं, अगर साल में चार बैच फाउंडेशन के लेंगे तो चारों बैच में मैं पूरे डायग्राम्स बनाता हूँ आज भी। सो इसीलिए, क्योंकि एक विजुअल मेमोरी होती है, आप जब वो खुद के हाथ से बनाओगे ना तो आपको उसका एक इम्पैक्ट अलग ही पता लगेगा, और एग्जाम में वो लिखावट दिखाई देती है, आपको ध्यान आएगा कि हाँ ऐसा बनाए थे, यहाँ लिखा था, वहाँ लिखा था, सो उसका एक इम्पैक्ट पड़ता है। और अभी आने वाले समय में तो मैं इतना हावी हो जाऊंगा कि आप जब घर पे पढ़ोगे तो आपको मेरी आवाज़ें सुनाई देने लगेगी। सो ये भी होगा, नहीं एक्चुअल में होगा ये। सो आपको लगेगा कि मैं सामने खड़े होके बोल रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, या जब आप रीड भी कर रहे हैं तो आपको यही लगेगा आप सुन रहे हैं और मैं बोल रहा हूँ। सो मैं खतरनाक हावी होने वाला हूँ। और <clears throat> ये आपको बहुत हेल्प करेगा एग्जाम के टाइम पे भी ये चीज़ें। और ये बच्चों ने खुद बोला है, आप एक्सपीरियंस सुनोगे पुराने बच्चों का तो आप खुद भी उनसे पूछोगे तो बताएंगे कि हाँ यार सर का जब हम पेपर लिखते हैं तो पूरी आवाज़ें सुनाई देती है। ये होता है एक्चुअल में, ऐसा लगता है कि मैं सामने खड़े होके बोल रहा हूँ और लोग लिख रहे हैं, तो ऐसा होता है, एकदम खतरनाक। सो सो नोटबुक में आपको ये डायग्राम्स इसीलिए बनाना है क्योंकि एक मेमोरी होती है, विजुअल मेमोरी जो बहुत काम आने वाली है आपको। साथ ही साथ नोटबुक में आपको मैंने जैसा बताया कि क्वेश्चन आंसर्स लिखना है, इसमें आंसर्स नहीं दिए हैं, आपको हर आंसर नहीं लिखना है। It is not possible कि आप हर आंसर लिख के देखो, आपके लिए पॉसिबल है क्योंकि आपकी बैच बहुत लंबी है, एक साल तक का आपको टाइम मिलता है, बट नहीं तो वैसे सीए एग्जाम्स में पॉसिबल नहीं होता कि हर एक आंसर आप लिख के देखो। यहाँ पे आप, आपको मैं कुछ आंसर्स लिख के जरूर बताऊंगा, जैसे एक चैप्टर में एक आंसर, दूसरे में दूसरा, ऐसे दो चार आंसर्स आपको लिख के बताऊंगा कैसे वो लिखना है। फिर उसके बाद आपको खुद को प्रैक्टिस करना है, क्योंकि ये जो चीजें होती है ना, ये प्रैक्टिस से ठीक होती है। अगर आपकी कहीं इंग्लिश वीक है, कहीं वर्ड पावर नहीं है, वोकेबलरी में कहीं तकलीफ जा रही है, तो ये अगर मैं कितना भी लिख के बताऊं आपकी राइटिंग कभी इंप्रूव नहीं होगी। राइटिंग एक स्किल है, जितनी भी स्किल्स होती है ना वो सिर्फ जब आप प्रैक्टिस करोगे तभी इंप्रूव होगी। आप सोच के देखो, आपको क्रिकेट खेलना है, आप मेरे पास आते हैं, मैं क्रिकेट खेल के बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ देखो ऐसा खेलो, ये हो गया, ये टाइमिंग, इतने टाइमिंग से मारना पड़ता है, फिर इतना पावर चाहिए, मैं सब चीज़ बता रहा हूँ, ऐसा फुटवर्क चाहिए। मैंने बहुत अच्छी बुक ला के दे दिया आपको, आप पढ़ रहे हैं मस्त, उसमें लिखा है फुटवर्क के बारे में, टाइमिंग के बारे में, सब चीज़ लिखी है, फिर भी आप जब तक खेलोगे नहीं तब तक वो सीख नहीं सकते। सो ये स्किल्स होती है। उसी प्रकार से राइटिंग है। राइटिंग में हम लोग कई बार सोचते हैं कि यार ये टीचर लिखा देंगे और अपन लिख के कॉपी कर लेंगे बस, वो उससे सीखना नहीं होता। आपको खुद का माइंड अप्लाई करके उसको लिखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उसके बाद आपकी राइटिंग स्किल्स बहुत अच्छी हो जाएगी। और सिर्फ फाउंडेशन लेवल पे इतना टाइम मिलता है आप राइटिंग पे प्रैक्टिस कर सको। इंटरमीडिएट और फाइनल लेवल पे उतना टाइम ही नहीं रहता कि हम राइटिंग करो, उसमें फिर रीडिंग ही आपको और इम्प्रूव करते रहना पड़ता है। सो, अभी फिलहाल आपको राइटिंग पे फोकस करना है। ये डेढ़ साल का टाइम है आपके पास जिसमें आप राइटिंग पे अच्छे से फोकस करके अपनी राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव कर लो जितनी अच्छी हो सकती है। सो, और किसी की इंग्लिश अगर गरीब होगी, गरीब पुअर होगी, सो इंग्लिश इंप्रूव करने पे कोशिश करो, क्योंकि इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितने भी चीज़ आप पढ़ रहे हो सब इंग्लिश में लिखी हुई है हर सब्जेक्ट में। कई बार ऐसा होता है कि हमको पता है कानून क्या बोल रहा है, लेकिन हमारी इंग्लिश इतनी बेकार होती है कि हम लोग वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते। सो, एकदम जनरल इंग्लिश लिखोगे तो मार्क्स थोड़ी मिलेंगे कोई भी सब्जेक्ट में। आपको लिखना है, दो पेपर तो आपको पूरे लिखने के ही है। सो, दो ही पेपर हैं जिसमें आपको पूरी चीज लिखना पड़ेगा, पूरा कॉम्प्रिहेंसिवली हर चीज लिख के बताना है। तो इसमें आपको राइटिंग स्किल्स पे फोकस करना है। और ये पेपर ऐसा होता है जिसमें जजमेंट का भी एक रोल इन्वॉल्व होता है, और इसीलिए ये पेपर में कई बार मार्क्स कम भी मिलते हैं। बहुत सारे कई बार पेपर चेकर को लगेगा कि यार इसने इतना अच्छे से नहीं लिखा जितना लिखना चाहिए, तो यहाँ पे मार्क्स कम होते हैं। पिछली एग्जाम में लॉ में मार्क्स बहुत कम आए बच्चों को, जो अभी की एग्जाम हुई थी। सो, एक ही पेपर है जिसमें मार्क्स को कम ज्यादा कर सकते हैं on the basis of judgement. बाकी जो दो पेपर है वो तो गोले लगाने के है, सो, अभी भी गोले लगाना पड़ता था। और एक पेपर है जिसमें आपको वैसे ही स्टेप मार्किंग मिलेगी अकाउंट्स है। सिर्फ एक ही ये पेपर है जिसमें आपको पूरा डिस्क्रिप्टिव लिखना पड़ता है पूरा डिटेल में। सो इसीलिए ये पेपर थोड़ा डिफिकल्ट जाता है, समझते वक्त बहुत आसान लगेगा, बट जब तक आप उसकी राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तकलीफ जाएगी। ये उनके लिए जिन लोग की राइटिंग खराब है, राइटिंग मीन्स हैंड राइटिंग की बात नहीं कर रहा, राइटिंग यानी राइटिंग स्किल्स खराब है। जिनके ऑलरेडी राइटिंग अच्छी है, जो अच्छे से लिख लेते हैं, बराबर इंग्लिश यूज कर लेते हैं, उनको राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनको रीडिंग करना चाहिए। राइटिंग में जितना टाइम आप दोगे उतना अगर रीडिंग में देते हो तो आप दो बार वो चीज़ कर सकते हो। सो, यहाँ पे जैसा मैंने बताया कोर्स बहुत वास्ट है, आप अगर वही चीज़ दो बार तीन बार पढ़ सकते हो तो ट्राई करो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो उतना आप उसको रिवाइज करो। लेकिन अगर राइटिंग प्रैक्टिस नहीं है, आपकी राइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, स्किल्स उतनी अच्छी नहीं है, तो ये टाइम है जब आप इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। <clears throat> सो, और करना चाहिए।
ऐसा नहीं होता है कि हम आ, ऐसा ईगो में रहते कई बार, नहीं नहीं हमारी तो इंग्लिश अच्छी है। सो, अगर आपकी ख़राब है इंग्लिश तो खुद ने पहले एक्सेप्ट करना चाहिए, तभी सीख पाओगे। जैसे मैं भी इंग्लिश में कोई बहुत अच्छा नहीं था पहले, जब स्कूल में था तो छोटी सी स्कूल से आया हूँ मैं, सो ऐसा बहुत अच्छा नहीं था इंग्लिश में। इंग्लिश बोलते थे तो लोग बोलते थे अबे कहाँ इंग्लिश झाड़ते हुए, तो इंग्लिश बोलने की आदत ही नहीं थी वहाँ पे। हाँ एक्चुअल में तो ऐसे केस में फिर अब इंग्लिश तो गरीब रह गई। उसके बाद फिर कॉलेज अच्छा मिल गया, एस एफ एस कॉलेज है सेमिनरी हिल्स में, जहाँ आप वो मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, ऊपर है ना, वहाँ एकदम फर्राटेदार इंग्लिश बोलते थे लोग, और अपने को आ गया कॉम्प्लेक्स। फिर मैंने सीखा खुद से, सो ग्रामर सीखा मैंने प्रॉपर, खुद से सीखना पड़ा है। उसके बाद आज जो भी चीज़ है वो इंग्लिश के कारण ही है। आज जो भी मैं पढ़ता हूँ, लॉ है, लॉ के पूरी वर्डिंग्स है, उसको इंटरप्रीट करना है, सब इंग्लिश का ही खेल है। सो, मैं ये नहीं बोलता इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आप सीए नहीं बन सकते, बट इंग्लिश अच्छी है तो आपको एक एडेड एडवांटेज मिलता है, आप ज़्यादा इजीली वो कार्य कर पाओगे। सो, इसीलिए इंग्लिश पे फोकस करो, ये टाइम है जिसमें हम इंग्लिश पे फोकस कर सकते हैं। तो जनरली कई बार देखा गया है आजकल जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं उन लोगों की इंग्लिश बहुत वीक होती है। सो, उन लोग बाकी वैसे बोलने की इंग्लिश अच्छी कर लेते हैं, आपस में जो बातें करते हैं वो मिलीनियल्स वाली जो बातें हैं सो वो इंग्लिश में होती हैं, लेकिन जो राइटिंग वाली है, जो ग्रामर की बात हो रही है वो नहीं होता। वो हेलो हाय व्हाट्सअप वाली इंग्लिश की बात नहीं हो रही, यहाँ पे राइटिंग की बात हो रही है। सो राइटिंग के लिए आपने रीडिंग भी पढ़ना करना चाहिए और साथ में ग्रामर पे फोकस करना चाहिए। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। और ग्रामर अगर इंप्रूव करना है तो बेटर ये रहता है कि आप ऐसी बुक लेके आओ जिसमें हिंदी में या मराठी में जो भी आपकी मातृभाषा है उसमें उसने इंग्लिश बोलना सिखाया है। हम क्या करते हैं, हम लेके आएंगे रेन एंड मार्टिन, उसमें उसने इंग्लिश में बोला है इंग्लिश ग्रामर कैसे पढ़ना, अब क्या समझेंगे उसमें। सो, ऐसी बुक मत लेके आना, लेके आना है तो एकदम आठवीं की बुक लेके आओ जिसमें ग्रामर बताया गया है, एट्थ की वगैरह होती है, एट नाइन टेंथ, वो बेसिक से बताते हैं। या फिर ऐसी बुक लेके आओ जिसमें हिंदी में बताया है, जैसे मैंने वही यूज किया था उस टाइम, एक आता था कोई प्रसाद पब्लिकेशन, उसमें हिंदी में उसने इंग्लिश बोलना सिखाया था। सो वो वो बुक से मैंने फिर इंग्लिश को इम्प्रूव किया था। सो आपने भी पहले तो एक्सेप्ट करना चाहिए, अगर खराब है तो फिर उसके बाद इंप्रूवमेंट आएगा। अगर आप एक्सेप्ट ही नहीं करोगे तो कभी इंप्रूवमेंट नहीं आएगा, ठीक है। सो <clears throat> यहाँ पे आपको टेक्स्ट बुक, नोटबुक, नोटबुक आपको मेंटेन करना है। तीसरी चीज जो रहेगी, एक शॉर्ट नोट्स मिलेंगे, ये आखिर के लिए है, आखिरी वक्त पे, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि आखिरी वक्त पे हम लोग को रिवीजन करने को काफी कम टाइम मिलता है। सो, एक दिन में आपको पूरी चीजें जो इतना सारा हम पढ़ने वाले हैं, ये एक दिन में पूरा रिवाइज हो पाए ऐसा प्रिपरेशन होना चाहिए, तब जाके हम एग्जाम इजीली क्लियर कर पाएंगे। सो, हमको उसके लिए शॉर्ट नोट्स की भी जरूरत होगी। बहुत सारी चीजें तो डायग्राम्स के थ्रू कवर हो जाएगी, बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, एग्जाम्पल्स आप यहाँ टेक्स्ट बुक में ही लिख के रख लेना।
एग्जाम्पल्स जो मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा वहां एग्जाम्पल दूंगा तो वहीं लिख के रख लेना छोटे छोटे इसमें, सो आपको वो वैसे ही याद रहेंगे। और जो डायग्राम्स है उसके लिए नोटबुक आपको रखना पड़ेगा। फिर लिखने की प्रैक्टिस आपको करना है, शॉर्ट नोट्स भी मेरे तरफ से आपको प्राप्त होंगे। आखिर में वन डे रिवीजन भी होता है एक एग्जाम के कुछ टाइम पहले, उसमें फिर आपको पूरी चीज़ एक दिन में रिवाइज करके भी मिल जाएगी। सो, वैसे तो आपको पहले से पूरी तैयारी करना ही है, बट उसमें फिर आखिर में भी आपको अगर डर लगता है कि एक दिन में कैसे होगा तो वन डे रिवीजन में वो पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। सो, ये चीज़ें मेरे तरफ से आपको मिलने वाली। अब इंपॉर्टेंट क्या होगा, अब आपको ये तो पता है हार्ड वर्क हर कोई करता है, सो सीए एग्जाम में भी हार्ड वर्क तो लगेगा ही, बट इंपॉर्टेंट है कंसिस्टेंसी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज सीए एग्जाम में रहती है कंसिस्टेंसी, यानी रेगुलरिटी। रेगुलर आपको रहना पड़ेगा, सिर्फ सीए एग्जाम में नहीं, सभी जगह वैसे कंसिस्टेंसी सबसे इंपॉर्टेंट है। आपने अगर बड़े-बड़े ऑथर्स को पढ़ा होगा, रॉबिन शर्मा वगैरह हो गए, सो ये लोग भी वही बोलते हैं कंसिस्टेंसी। इन लोग बोलते हैं सुबह का एक घंटा आप उस चीज के लिए दो जो सबसे अच्छी लगती है आपको और जिसमें आप इंप्रूवमेंट लाना चाहते हो। अगर रोज सुबह एक घंटे आप वो चीज करोगे तो ऑटोमेटिकली कंसिस्टेंसी का एक इम्पैक्ट दिखेगा। सो, भले ही आपको कॉन्शियसली वो कार्य नहीं कर रहे, बट सबकॉन्शियसली उसका इम्पैक्ट दिखेगा। सोच के देखो, आपको बॉडी बिल्ड करना है, आप हल्के फुल्के हो, आपको लगता है बॉडी बनाना चाहिए, आप एक दिन सुबह सैटरडे को गए जिम में, दिन भर जिम किए और दूसरे दिन संडे को भी सुबह से शाम तक किए, तो बॉडी बन जाएंगी क्या मस्त? सो नहीं, उल्टा बीमार पड़ जाएंगे। लेकिन वही कार्य आप एक महीना करो रेगुलरली, सिर्फ एक घंटे सुबह, सो आप देखोगे एक ट्रांसफॉर्मेशन दिखेगा। सो कंसिस्टेंसी एक ऐसी चीज है जिसका आपको इंपैक्ट तुरंत नहीं दिखता है, but over a period of time इसका एक ह्यूज इंपैक्ट पड़ता है जो आपको विजिबल होगा, लेकिन तुरंत नहीं होगा। आपको दो दिन में नहीं दिखेगा, दो दिन में कोई नहीं बोलेगा अरे मस्त बॉडी बन गई तेरी तो, लेकिन एक महीने बाद समझ में आती है वो चीज, दो महीने बाद, छह महीने बाद, जितना कंसिस्टेंट रहोगे आप उतना वो चीज इंप्रूव होते जाएगी। सो कंसिस्टेंसी हर जगह है। विराट कोहली अगर प्रैक्टिस नहीं करेगा, वो बोलेगा बहुत अच्छा सीख गया हूं मैं, अब मैं एक महीना प्रैक्टिस नहीं करूंगा, डायरेक्टली मैच में खेलूंगा, तो गेम बिगड़ना ही है। सो कंसिस्टेंसी होना चाहिए। पढ़ाई में भी कंसिस्टेंसी सबसे इंपॉर्टेंट है। सीए एग्जाम्स में तो खतरनाक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप कंसिस्टेंट रहते हैं तो बहुत इजीली आप पूरा कोर्स को कवर कर पाएंगे। और अगर क्लासेस मिस हो गई, चीजें छूट गई, तो बैकलॉग इतना ज्यादा हो जाता है ना कि आप उसको फिर कवर नहीं कर पाते। यहाँ तो भी आपके पास टाइम बहुत है, बट फिर भी उसका मिसयूज नहीं करना चाहिए। जो आपके पास इतना अच्छा टाइम है, आपका ये डिसीजन बहुत अच्छा है कि आपने अभी जो बैच ज्वाइन किया उससे आपको बहुत बड़ा फायदा पड़ेगा, मिलेगा। सो बहुत ही ज़्यादा मेजर बेनिफिट मिलेगा उसमें। <clears throat> तो आप अभी से अगर पढ़ाई करोगे तो आपके लिए फिर जून की एग्जाम बहुत ईजी हो जाती है क्लियर करने की। सो ये जून नहीं, अगली वाली। सो, क्योंकि उस टाइम अगर आप सोचोगे कि मैं अभी क्लास लगा के करता हूँ तो वो बड़ा मुश्किल हो जाता है। सो, कोई सोचेगा कि चलो अपन अ, अभी मार्च वगैरह में बैच लगा लेते हैं और दो तीन महीने में पढ़ेंगे, तो वही चीज़ जो हमने साल भर पढ़े वो तीन महीने में पढ़ने में काफ़ी तकलीफ जाएगी। सो, इसीलिए आप यहाँ कंसिस्टेंसी बनाए रखो। कंसिस्टेंसी ये लॉन्ग टर्म में इंपैक्ट देती है। शुरुआत में आपको फर्क नहीं दिखता। शुरुआत में ऐसा होगा, समझो आप हो, और आपका एक फ्रेंड है, दोनों जनों का ग्राफ बनाते हैं अगर, तो आप समझो कंसिस्टेंट हो तो आपका ग्राफ यहाँ से ऐसा जाते हुए दिखेगा। आपका फ्रेंड है वो कंसिस्टेंट नहीं है, उसका भी ग्राफ यहाँ से ही जाते हुए दिखेगा। आपको लगेगा यार दोनों तो एक ही बराबर काम कर रहे हैं, लेकिन कंसिस्टेंसी का जैसे ही क्लासेस वगैरह खत्म हो गया, आप रिवीजन करोगे तो ऐसा ग्राफ ऊपर जाता है, जबकि जो कंसिस्टेंट नहीं है उसका धीरे धीरे ग्राफ ऊपर जाएगा। सो ये चीजें थोड़ा थोड़ा करके इंपैक्ट देती है। आपको अगर 300 रन बनाना है 30 ओवर में, आप बोलोगे आखिर के 5 ओवर में बना लेंगे, तो it is not possible. Consistent रहना पड़ेगा। अगर आप रोज हर एक बॉल पे एक एक दो दो रन लेते रहेंगे, सो ऑटोमेटिकली बड़ा सा स्कोर भी आप क्लियर कर सकते हैं। सो कंसिस्टेंसी का इंपैक्ट तुरंत नहीं दिखता है, बट आखिर आखिर में वो दिखने लगता है। सो कंसिस्टेंसी सबसे इंपॉर्टेंट होती है। रिवाइज करते रहना, जो भी हम क्लास में पढ़ेंगे वो चीज़ को घर पे रिवाइज करना पड़ेगा। यहाँ पे भी जब हम पढ़ते हैं तो इसके साथ में ये सब जो हम पढ़ेंगे इसके साथ में रिविजन्स होंगे। रिवीजन भी क्यूमुलेटिव होते हैं, जैसे आज हम जो पढ़ेंगे कल हम उसको रिवाइज करेंगे, परसों जब पढ़ेंगे तो पिछले दोनों दिनों को रिवाइज करेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे पिछले 3 दिन को रिवाइज करेंगे। इस प्रकार से कंसिस्टेंट रिविजन्स भी होंगे अपने, जिससे आपका कॉन्सेप्ट जो है बहुत ही अच्छा होते जाएगा। ठीक है, तो शुरुआत में कुछ चीजें तो ऐसी है जिसमें हम अभी फिलहाल एग्जाम के हिसाब से नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो इंट्रोडक्शन है, उसमें एग्जाम में क्वेश्चंस आने के चांस न के बराबर है। फिर हमारी जो बुक है इसके ऊपर थोड़ी चर्चा करते हैं। चर्चा मीन्स मैं बताऊंगा, आप सुनेंगे। <clears throat> सो बुक मिली होगी आपको, छोटी सी ये बुक है, ये मेरे बारे में कुछ दिया है, पढ़ लेना एक बार। फिर ये मैंने कुछ बोला हूँ, पढ़ लेना एक बार। प्रीफेस जो होता है ना उसमें ऑथर बोलता है कि उसने बुक क्यों लिखा, कैसे लिखा, किसके लिए लिखा, वो लिखा है, पढ़ लेना चाहिए एक बार। फिर जैसा कि मैंने चैप्टर्स के बारे में बताया था, चैप्टर नंबर 1 जो मैंने बताया इंट्रोडक्शन है, इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क यानी introduction to the Indian laws है कि कानून कैसे बनते हैं, ये सब चीज़ें बताई है। फिर कैसे क्या उसको अप्लाई किया जाता है, तो बेसिक चीज़ें। फिर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो डिवीजन 2 है, तो पहला जो है ये इंट्रोडक्शन है, चैप्टर 1 डिवीजन 1 इंट्रोडक्शन। दूसरा जो है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, जैसा कि मैंने बताया ये काफी डीप में हम पढ़ने वाले हैं, इसमें आपको अंदर फिर और चैप्टर्स दिखेंगे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में। नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट कैसा होता है, कैसे बनता है, कंसीडरेशन ये क्या है ये समझेंगे हम, कंसीडरेशन का क्या मतलब है, फिर क्या क्या जरूरी चीजें होती है एक कॉन्ट्रैक्ट में, कैसे परफॉर्म होता है, अगर कोई व्यक्ति कॉन्ट्रैक्ट तोड़ देता है तो क्या पर, क्या फर्क पड़ता है, तो इसको हम ब्रीच बोलते हैं। ब्रीच मीन्स तोड़ देना। कॉन्ट्रैक्ट को अगर कोई तोड़ेगा तो क्या-क्या उपाय होते हैं हमारे पास, रेमेडीज, रेमेडीज मीन्स उपाय। फिर कंटिजेंट एंड क्वासी कॉन्ट्रैक्ट एक स्पेशल टाइप के कॉन्ट्रैक्ट है, ये सब स्पेशल टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है। Contract of indemnity, guarantee, bailment, pledge and agency. अभी मैं सिर्फ चैप्टर के नाम बता रहा हूँ, आगे हम इसको पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपके ये नौ चैप्टर जो है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से डील करते हैं। फिर sale of goods act comparatively थोड़ा सा छोटा टॉपिक है, जिसमें आपको सिर्फ चार यूनिट्स देखने को मिलेंगे, चार chapter. Formation of contract of sale, contract of sale कैसे बनता है, कंडीशंस और वारंटीज कैसी कैसी हो सकती है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में, ओनरशिप कैसे ट्रांसफर होती है, जैसे मैंने अगर ये मोबाइल बेचा तो ये बेचते वक्त कब तक के मैं ओनर हूँ और कब आप ओनर हो गए, तो ये एग्जैक्ट पॉइंट क्या होता है ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप का, ये सब चीजें हम समझेंगे। डिलीवरी ऑफ गुड्स कैसे होती है एंड अनपेड सेलर कौन है, उसके क्या राइट्स है और बायर के क्या राइट्स है। अनपेड सेलर मीन्स जिसने गुड्स बेचा बट उसको पैसा नहीं मिला। सो ये सब हम समझेंगे, इसकी पूरी डेफिनेशन है, ये सब चीजें हम समझने वाले हैं। फिर इसी में पहले के कोर्स में छह चैप्टर्स हुआ करते थे, अभी कंटेंट उतना ही है बट चार चैप्टर्स में उसको जोड़ दिया है। पहले transfer of ownership was a separate chapter, delivery of goods was a separate chapter, साथ में एक और चैप्टर हुआ करता था जिसमें ऑक्शन सेल के बारे में बताया था। ऑक्शन सेल का हिस्सा अब इसी में आपको देखने को मिल जाएगा। सो अल्टीमेटली चैप्टर नंबर्स आपको चेंज दिख सकते हैं ओल्ड और न्यू कोर्स में, but sale of goods act में कोई फर्क नहीं है। ओल्ड कोर्स का सेल ऑफ गुड्स एक्ट और न्यू कोर्स का सेल ऑफ गुड्स एक्ट बिल्कुल सेम है। इसमें जरूर फर्क है। ये तो बिल्कुल नया चैप्टर आया है, बट वैसे भी ये मैं बताता ही था शुरुआत की क्लासेस में। इसमें भी यहाँ तक के कोई चेंज नहीं है, चेंज नहीं है ऐसा नहीं बोल सकते, चेंज है बट चैप्टर्स यही हैं, थोड़े बहुत चैप्टर्स को रीशफल किया गया है। चैप्टर के नाम वगैरह अलग थे, वो चैप्टर के नाम अलग किए गए। और ये तीन तो बिल्कुल अलग चीज है जो सीधे इंटरमीडिएट से अभी आई है। इंटरमीडिएट से ये चीजें हट गई और CA Foundation लेवल पे ये चीजें लाए हैं इन्होंने। फिर सेल ऑफ गुड्स एक्ट में चार चैप्टर है। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट जो कि अलग डिवीजन है, जो, जो कि मैंने आपको बताया कि हम यहाँ पे क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो पार्टनरशिप एक्ट, इसमें भी पुराने कोर्स में चार चैप्टर दिए हुए थे, अब यहाँ तीन चैप्टर है, बट कंटेंट वाइज देखो तो सेम ही चीजें आपको देखने को मिलेगी। पुराने वाले कोर्स में registration of partnership and dissolution of firm दोनों अलग चैप्टर थे, ये वाले कोर्स में दोनों को जोड़ के एक चैप्टर बना दिया है। लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, इसमें काफी चेंजेस हैं।
ये पहले बहुत डीप में हुआ करता था, जैसे फाउंडेशन में कुछ चीजें आई है, यहाँ पे ये चीजें आई है फाउंडेशन में इंटरमीडिएट लेवल से, उसी प्रकार से कुछ चीज यहाँ से चली गई है। <clears throat> लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट में कुछ चीजें ऐसी थी जो पहले फाउंडेशन लेवल पे थी, बट अभी इन्होंने फाउंडेशन से हटा के इंटर में ले गए हैं और ये वाला चैप्टर बहुत कम रह गया है। वैसा देखा जाए तो गिनती के चार पांच पेज में चैप्टर खत्म हो जाएगा। सो बहुत ही कम टॉपिक है ये वाले चैप्टर में। फिर कंपनीज एक्ट, जो मैंने बताया कि आपको हर लेवल पे ये थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ना है। सो कंपनीज एक्ट हमको यहाँ पे थोड़ा सा एकदम बेसिक इंट्रोडक्शन देखने को मिलेगा। कंपनी बनती कैसे है वहां तक के हम देख लेंगे, कंपनी क्या है, कैसे बनती है, क्या फीचर्स होते हैं, ये सब बेसिक चीजें इस साल हमको देखना है। फिर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, इसमें एक ही चैप्टर है, वैसे बड़ा चैप्टर है, लगभग थर्टी पेजेस तक जाएगा वो, सो वो देखेंगे हम। फिर पुराने पेपर्स दिए हुए, नया पेपर पैटर्न आपके आने तक तो पूरा क्लियर हो जाएगा, अभी तक के नया पेपर पैटर्न नहीं आया है, बट आपके उसके पहले दो एग्जाम्स हो चुकी रहेगी आपके एग्जाम के पहले, तो इसीलिए पेपर पैटर्न क्या है, कैसा क्या आने वाला है, वो पूरा क्लियर हो जाएगा। वैसे अभी हो जाएगा दो दिन बाद, सो एक्सपेक्टेड है दो दिन बाद uh, कुछ ऐसी चीज़ें पता लगेगी जिससे हमको पेपर पैटर्न समझ जाएगा। सो पेपर पैटर्न के ऊपर अभी चर्चा नहीं करेंगे। यहाँ आपको जो पेपर दिया है ओल्ड कोर्स के दिए हुए हैं, क्योंकि अभी तक न्यू कोर्स की एक भी एग्जाम नहीं हुई। ये लेटेस्ट पेपर जो अभी हुआ था उसका पेपर दिया हुआ है। सो इसमें सिर्फ सिक्सटी मार्क्स का लॉ हुआ करता था, फोर्टी मार्क्स का इंग्लिश और कम्युनिकेशन हुआ करता था। सो अब वो हट गया है, तो अभी पूरा हंड्रेड मार्क्स का आपको लॉ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। फिर यही कंटेंट्स को और डीप में बताया है, ये अभी हम रीड नहीं करेंगे, बहुत डीप में बताया है कि क्या क्या चीज़ें, कौन से चैप्टर में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। बस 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 इतना सा पढ़ना है, बस बस, हाँ बस बस अब हो गया शायद, बस अब खत्म, हाँ बस इतना सा पढ़ना है आपको, ठीक है। अब कुछ बेसिक चीजें मैं बता देता हूँ। सो, अभी हम पढ़ाई नहीं चालू करेंगे, बट एक बेसिक पॉइंट जो आपको पता होना चाहिए, आपको बचपन में आपने सिविक्स पढ़ा होगा, सिविक्स में आपने पढ़ा होगा कि कितने पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी होते हैं, चार पिलर्स होते हैं। पहले तीन माने जाते थे, अब चार पढ़ाए जाते हैं। सो, हाँ, प्रेस एक, जर्नलिज्म एक नया पिलर आ गया है, तो प्रेस। तो वैसे मेन जो तीन पिलर्स हैं, इसमें सबसे पहला क्या है? हाँ बोलो बोलो, बोल रहे, चलो मैं बता देता हूँ। पार्लियामेंट है एक, जुडिशरी है।
एंड गवर्नमेंट है, हाँ गवर्नमेंट। और चौथा जो है मीडिया, प्रेस। इसमें वैसे जो मेजर तीन पिलर है ना, स्टेट में था, सभी में रहा होगा, सिविक्स में सबको ही पढ़ाते हैं स्टेट में, या नहीं था ये आपको? अरे रहता है ना ये, आठवीं में रहता है ये, एट नाइन्थ वगैरह में रहता है, सब कुछ रहता है ये। हाँ वो बात और है, आपने स्किप किए होंगे, सिविक्स से बीस मार्क का है यार, ये तो समझ नहीं रहा, जाने दो, सो स्किप किए होंगे, ऐसा हो सकता है, बट रहता ही चाहिए सबको। मैं स्टेट बोर्ड वाला हूँ, मेरे को पता है, हमारे जमाने में भी हुआ करता था। सो अभी तो रहता ही है, सो अभी तो और अच्छा कोर्स हो गया है। सो नहीं भी पता होगा तो बता देता हूँ। इसमें से कानून कौन बनाता है? हाँ, तो कानून बनाने का काम होता है इनका, दे मेक the laws. फिर गवर्नमेंट क्या करती है? सोती नहीं है, <laughs> गवर्नमेंट सोती है बोलते, यहाँ तक आती है आवाज। सो गवर्नमेंट कभी कानून नहीं बनाती, ये चीज ध्यान रखो। गवर्नमेंट, आप बोल रहे नरेंद्र मोदी ने कानून बनाए, नहीं, जब कानून बनते पार्लियामेंट बनाता है। पार्लियामेंट का मतलब है वहां पे पक्ष भी होगा, विपक्ष भी होगा। वहां पे नरेंद्र मोदी जी भी हैं, वहां पप्पू भी है, वहां केजू भी है, ये सब लोग बैठे हैं पार्लियामेंट में। सो पार्लियामेंट कानून बनाता है, उसको अप्लाई करने का काम होता है गवर्नमेंट का। ये एग्जीक्यूटर्स हैं, ये कानून अप्लाई करवाते हैं। जैसे पुलिस वगैरह है, इन लोग को कंट्रोल करते हैं, बराबर कानून अप्लाई हो रहा कि नहीं हो रहा, काम चल रहा कि नहीं चल रहा। सो एग्जीक्यूट करने का काम होता है गवर्नमेंट का, तो ये एग्जीक्यूट करते हैं। और जुडिशरी का क्या काम है? बैठे रहना नहीं, जुडिशरी का काम है इस कानून में अगर कुछ गड़बड़ है, कुछ क्लैरिटी नहीं है, इनकंसिस्टेंसी है, तो उसको इंटरप्रीट करना। ये लोग इंटरप्रीट करते हैं, तो दे इंटरप्रीट the law. अब प्रेस तो बकवास है, उसको भूल जाओ। पहले प्रेस को पिलर बोला भी नहीं जाता था। सो हम लोग जब पढ़ते थे, हम लोग क्या अभी भी आज से पाँच साल छह साल पहले तक के प्रेस को एक सेपरेट पिलर नहीं मानते थे, सिर्फ थ्री पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी बोलते थे, बट अभी फोर पिलर्स बोले जाते हैं। सो पहले ये तीन पिलर थे, अब घर बन रहा है तो चार पिलर तो होना, तो चौथे को ला लिया प्रेस। तो प्रेस का भी काम है, प्रेस ने ध्यान रखना चाहिए कि ये तीनों पिलर अपना काम अच्छे से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। सो उसके लिए प्रेस है, ठीक है। सो पार्लियामेंट, जुडिशरी और गवर्नमेंट, इसमें से कानून बनाने का काम सिर्फ पार्लियामेंट का है। इसमें जुडिशरी कभी इसको बीच में नहीं आ सकती और, अ, कानून वगैरह चेंज नहीं कर सकती। जुडिशरी सिर्फ इंटरप्रिटेशन का काम करेगी। अगर कुछ एम्बिग्यूटी है, गलतियां लग रही है, गड़बड़ लग रहा है, इनकंसिस्टेंसी है, अपोजिट लिखा है, तो वो इंटरप्रीट करेगी। जैसे एक जगह लिखा है कि A will be liable to pay, दूसरी जगह लिखा है A will not be liable to pay. एक ही कानून में दो जगह अलग-अलग चीज लिखी है, तो हम कोर्ट जाएंगे और कोर्ट फिर डिसीजन देगा।
सो, कानून का काम, कानून बनाने का काम होता है पार्लियामेंट का। पार्लियामेंट कानून बनाती है, उसमें पक्ष भी होगा विपक्ष भी होगा, इसीलिए कानून बनने को इतनी तकलीफ होती है, क्योंकि कानून बनने के पहले दोनों हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट में इसको पास किया जाता है। सो, आपको पता होगी प्रक्रिया। सबसे पहले कानून बनता क्यों है वहां पे जाते हैं आप, फिर कानून की प्रक्रिया हम देखेंगे। तो आप सोच के देखो, कोई भी चीज की अगर आपको कीमत देखना है तो पहले सोच के देखो वो अगर नहीं होती तो क्या होता। वो यानी कोई भी चीज, तो आप बोलेगे सर अगर वो नहीं होती तो क्या होता जीवन, वैसा नहीं, वो नहीं होती मीन्स वो चीज नहीं होती। सोच के देखो कानून नहीं होता तो क्या होता। अगर आज कानून नहीं होता, अगर ऐसा कोई कानून नहीं होता कि किसी ने चोरी किया तो उसके ऊपर कोई सजा होगी, किसी ने मारा पीटा तो सजा होगी, तो क्या होता? तो पूरा केओस हो जाता, हर व्यक्ति एक दूसरे को मारता पीटता। कोई एक अच्छा बॉडी बिल्डर है वो आके आपको मारता पीटता, आपका फोन ले लेता। आप देखते कमजोर कौन है, शशांक सर कमजोर है, शशांक सर को मारे पीटे, उनका मोबाइल उठा लिए। सो, हर व्यक्ति एक दूसरे को मारपीट करता, मोबाइल वोबाइल चोरी कर लेता, चीजें उठा के ले जाता, अगर कानून नहीं होता तो। लेकिन कानून है इसीलिए हम लोग इतने अच्छे से रह पा रहे हैं, सिक्योर्ड लग रहा है यहाँ पे बैठे हुए, सेफ्टी लगती है, प्रॉपर पीसफुल लिविंग है, कोई आपको पता है कोई आके मारपीट नहीं करेगा, आपकी चीजें नहीं चुरा लेगा, नहीं तो वो जंगल रूल चालू हो जाता, survival of the fittest. So वो रूल नहीं, हमको वो रूल नहीं चाहिए, क्योंकि हम लोग एक सामाजिक प्राणी है। इंसान जो है वो सोशल एनिमल है, एनिमल तो है बट सोशल एनिमल है, क्योंकि वो समाज में रहता है और समाज में कई दिक्कतें आ सकती हैं और उन दिक्कतों को सॉल्व करने के लिए कानून बनाए हैं, ताकि जो समाज में रहते हैं व्यक्ति उनके साथ कुछ गलत ना हो, उनको पीसफुल लिविंग मिले, उनको सोशल सिक्योरिटी मिले, उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि भाई हमारे साथ कुछ गलत हो सकता है, कभी भी आप रास्ते से जा रहे डर के जा रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। सो, इसीलिए कानून का निर्माण किया गया। अगर कानून नहीं होता तो कोई पीसफुल लिविंग नहीं होती, कोई सोशल सिक्योरिटी नहीं होती, उसमें सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का रूल लगता, जो भी सबसे फिट है वो आपको मारपीट करके आपकी चीजें ले लेता, फिर आप आपके कमजोर वाले के चीजें उठा लेते, फिर मैं आपसे कमजोर मैं और किसी के चीजें उठा लेता मारपीट करके। तो ऐसा करके हर जगह बस मारपीट चोरी चकारी यही चलते रहती। और इसीलिए एक अच्छा कानून होना बहुत जरूरी होता है अगर आप समाज में रहते हैं तो। तो सोसाइटी में रहने वाले व्यक्ति होने के कारण, क्योंकि इंसान जो है ये एक सोशल एनिमल है, एनिमल है अपन। सो, ऐसा एक बार अनुपम खेर ने ट्वीट किया था, बोले कि इंसान बड़ा ही अजीब प्राणी है, उसको बोलेंगे तू जानवर है तो बहुत बुरा लगेगा, उसको बोलेंगे तू शेर है तो बहुत अच्छा लगता है। बात तो वही है, शेर बोल रहे जानवर बोले, जानवर ही है। सो, <clears throat> खैर, सो इंसान भी एक जानवर है लेकिन सोशल एनिमल है। सो सोशल एनिमल होने के कारण उसको समाज में सिक्योर फील होना चाहिए, इसीलिए कानून का निर्माण किया गया है।
अब टाइम नहीं है, नहीं तो मैं एक दो एग्जाम्पल दिया होता। चलो एक बेसिक एग्जाम्पल तो दे देता हूँ। सोच के देखो, अगर कानून नहीं होता ट्रैफिक नियमों का, रूल्स नहीं होते ट्रैफिक के, समझो गाड़ी कैसे चलाना, कहाँ से चलाना, इसके कोई रूल नहीं होते तो क्या होता? पहले के जमाने में सोचो, आज से जब आ, समझो पचास सौ साल पहले एक दो गाड़ियां होती थी, बाकी लोग पैदल चलते थे, बैलगाड़ी होती थी, तो तब तकलीफ नहीं थी। धीरे धीरे रास्ते पे गाड़ियां ज्यादा होने लगी, तो एक बड़ी तकलीफ चालू हो गई, एक्सीडेंट। तो एक्सीडेंट ये एक प्रॉब्लम है, तो एक प्रॉब्लम चालू हो गई एक्सीडेंट्स की। अब ये एक्सीडेंट की प्रॉब्लम चालू हो गई तो हम लोगों ने सोचा कि चलो इससे रिलेटेड अब कानून बनाना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक कोई कानून नहीं है। एक इधर से आ रहा, दूसरा उधर से आ रहा, एक दूसरे को उड़ा दिए, कोई पैदल चल रहा बीच रास्ते से, क्योंकि कानून नहीं है। कानून नहीं है तो कोई भी कैसा भी चल रहा है, कोई इधर से आ रहा उधर से आ रहा, ये उसको बोल रहा तू पीछे हट, वो बोल रहा तू पीछे हट, कोई रूल ही नहीं है कि अपने लेफ्ट हैंड साइड से चलो। ऐसे कोई रूल नहीं होंगे तो तकलीफ होगी, झगड़े होंगे, मारपीट होगी, एक्सीडेंट्स होंगे। और इसीलिए फिर कानून बनाए गए, एक रूल लिखा गया। ये रूल को हम नाम देते हैं बिल। ये जो सॉल्यूशन हमने लिखा, इस सॉल्यूशन को हम नाम देते हैं बिल। बिल यानी क्या है, एक ड्राफ्ट होता है कानून का। कानून बनने के पहले एक ड्राफ्ट में रूल्स लिखे जाते हैं। इस बिल को कानून बनने के लिए एक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। इसको पास किया जाता है in both the houses of parliament, passed in Lok Sabha and Rajya Sabha. ये कौन है? तो यही तो पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट मींस लोकसभा और राज्यसभा। सो इनमें पास किया जाता है। इनसे क्यों पास करवा रहे हैं हम लोग? क्योंकि यहां जो लोग बैठे हैं ना, वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव है, हमारा प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, क्योंकि हमने इनको चुना है। हमने भले ही कुछ लोग हमने नहीं चुने, किसी ने तो चुना है। तो केजू है, केजू को किसी ने तो चुना है। सो अल्टीमेटली ये लोग बैठे हैं, अगर इन लोगों ने हाँ बोल दिए कि हाँ हम इस कानून को वैलिड मानते हैं, तो मान लिया जाता है देश की जनता ने इसको हाँ बोल दिया, क्योंकि वो हमको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। वो लोग जो बैठे हैं वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, और इसीलिए उन लोगों से पास कराया जाता है। इसके बाद प्रेसिडेंट इस पे साइन करते हैं, प्रेसिडेंट की एसेंट मिलती है इस पे, यानी साइन की जाती है, और उसके बाद ये एक एक्ट बन जाता है। ये एक्ट में हमने रूल्स लिख दिए कि आप जब भी गाड़ी चला रहे हैं अपने लेफ्ट हैंड साइड से चलाओ, जो पैदल चलते हैं बीच रास्ते से नहीं चलेंगे, साइड में फुटपाथ होगा उसके ऊपर से चलना है, रोड क्रॉस कर रहे हैं तो कहीं से भी नहीं करना, जेब्रा पड़ा है जेब्रा के ऊपर से जाओ, जेब्रा क्रॉसिंग, तो जेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर से क्रॉस करो। ये सब रूल्स बनाए गए। आपको राइट टर्न लेना है तो हाथ बताओ, इंडिकेटर लगाओ, फिर जाओ, रेड लाइट रहेगी तो रुको, ग्रीन होगी तो चलो। ये सब रूल्स बनाए तो इससे एक्सीडेंट्स कम हुए। तो एक प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमेशा एक कानून बनाया जाता है, क्योंकि ये डील करता है किसी गाड़ियों से, गाड़ियों की तकलीफ से, इसीलिए इसको नाम दे दिया मोटर व्हीकल्स एक्ट।
ये मोटर व्हीकल्स एक्ट हो गया जो कि कानून है रिलेटेड टू मोटर व्हीकल्स। आप अगर गाड़ियां चला रहे हैं, रास्ते पे चल रहे हैं, तो फिर कैसे क्या आपने रूल्स फॉलो करना है, ठीक है। अब समय की कमतरता के कारण हम इसको आगे नहीं बढ़ा पाएंगे, ये कॉन्सेप्ट आधे पे अटका है, हम अगली क्लास में आगे की चर्चा चालू करेंगे। एकदम बेसिक चीजें, ये चीजें एग्जाम में नहीं पूछी जाएगी, बट आपको पता होनी चाहिए, और ये चीजें भी साथ साथ में बना लेना। अब अगली क्लास में मैं मौका दूंगा तो आप साथ में ये चीजें बना लेना, ठीक है। सो अभी की क्लास को कंक्लूड करते हैं। एग्जाम के हिसाब से हमने अभी कुछ नहीं पढ़ा, अगली क्लास में हम आगे चीजें पढ़ेंगे, वो भी एग्जाम के हिसाब से नहीं रहेगा, बट हमको बेसिक पहले कुछ क्लासेस में लॉ क्या होता है ये सब चीजें समझना है, ठीक है। सो मिलते हैं अगली क्लास में, और डाउट्स होंगे तो अगली क्लास में देख लेंगे। चलो, thank you.